हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? दोस्तों आज का हमारा नया टॉपिक है जिसका नाम है seed. Seed के बारे में आज अपन देखने वाले हैं कि seed के कौन-कौन से टॉपिक है, उन टॉपिक को अपन पहले डिस्कस करेंगे। उसके बाद अपन देखने वाले हैं कि seed में अपने जेट, ICAR या फिर <coughs> सॉरी CUET में seed से कहां-कहां से क्वेश्चंस पुट अप होते हैं, उसको अपन देखने वाले हैं। तो देखिएगा दोस्त, सबसे पहले अपन देखते हैं यहाँ पर <clears throat> sorry seed में कौन-कौन से टॉपिक है। तो यहाँ पर देखिएगा, बात करते हैं इसमें टॉपिक्स की। फर्स्ट हमारा टॉपिक रहेगा कि यहाँ पर seed क्या है। फर्स्ट टॉपिक हमारा क्या रहेगा कि बीज क्या है। सबसे पहले अपन देखेंगे इसमें बीज क्या है। सेकंड इसमें अपन देखने वाले हैं कि बीज का अंकुरण कैसे होता है, बीज का अंकुरण कैसे होता है, राइट, कि बीज का जर्मिनेशन, seed का जर्मिनेशन कैसे होता है उसको अपन देखेंगे। इसके बाद अपन देखेंगे बीज अंकुरण के प्रकार, बीज अंकुरण के प्रकार। इसके बाद अपन देखने वाले हैं कि उत्तम बीज के गुण क्या है, उत्तम बीज के गुण। कि भाई अपन जो seed लेते हैं, अपन जो बीज बुआई के काम में लेते हैं, वो एक बेहतरीन बीज होना चाहिए। कि उसमें अपन जो बीज लेते हैं वो कौन-कौन से गुण उसमें होने चाहिए ताकि प्रोडक्शन हमें ज्यादा हो। एक तो नॉर्मल बीज लेते हैं, एक हाइब्रिड बीज लेते हैं, तो दोनों में से ज्यादा बेस्ट कौन सा होता है और जो अपन बीज लेना चाहते हैं उत्तम प्रकार का, उसमें कौन-कौन से गुण होते हैं, वो गुण उसमें शामिल होंगे तब ही वो उत्तम कहलाएगा, राइट। फिर इसके बाद अपन देखेंगे बीजों के प्रकार, बीजों के प्रकार कि seed के कौन-कौन से टाइप है। नंबर सिक्स पर अपन देखेंगे बीज सुषुप्त अवस्था, बीज सुषुप्त अवस्था, राइट। इसके बाद नंबर सेवन पर रहेगा बुआई की विधियाँ, बुआई की विधियाँ, ये लो जी। और इसके अलावा इसमें थोड़ा सा आ जाता है बेसिक। तो seed के हमारे कौन-कौन से टॉपिक है वो हमने पहले डिस्कस किया है कि बीज क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या रहेगी, कौन अलग-अलग वैज्ञानिकों ने बीज की अलग-अलग परिभाषा दी है। इसके अलावा अपन देखेंगे कि बीज का अंकुरण कैसे होता है, अंकुरण की प्रोसेस क्या है। इसके अलावा बीज अंकुरण के प्रकार कि एपीजियल है, हाइपोजियल है, क्या होता है एपीजियल, क्या होता है हाइपोजियल। इसके अलावा उत्तम बीज के गुण, फिर बीजों के प्रकार कि कौन-कौन से बीज है, किसानों को कौन सा बीज दिया जाता है। इसके अलावा बीज सुषुप्त अवस्था क्या है कि भाई बीज का अंकुरण होता है लेकिन कुछ समय के लिए अंकुरण रुक जाता है, वो प्रोसेस क्या कहलाती है, सुषुप्त अवस्था। बुआई की विधियां कौन-कौन सी है। इन सभी टॉपिक्स की यदि मैं बात करूं तो यहां से यदि अपन क्वेश्चन की बात करें तो देखो क्वेश्चन आपके पुटअप होता है अंकुरण के प्रकार से कि भाई एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं। आपके बीज के अंकुरण जो होता है एपीजल और हाइपोजल, उसमें आपके एग्जाम्पल से क्वेश्चन पुटअप करता है। उत्तम बीज के गुण कौन-कौन से, इसमें जो गुण के प्रकार है ना, वहां से आपको क्वेश्चन पुटअप करेगा। फिर बीजों के प्रकार से तो सदाबहार क्वेश्चन पुटअप होता है कि भाई किसानों को कौन सा बीज दिया जाता है, उसमें भौतिक और आनुवंशिक शुद्धता प्रतिशत क्या है, राइट। बीज सुषुप्त अवस्था कितने प्रकार की होती है, कौन सी, ऐसा कौन सा वहां पर प्लांट है जिसमें तीनों प्रकार की सुषुप्त अवस्था पाई जाती है, यहां से क्वेश्चंस पुटअप हुए हैं। और बुआई की विधियां, सीधा क्वेश्चन यहां से पुटअप होता है। तो दोस्तों ये हमारे टॉपिक है मोस्टली। अब स्टार्ट करते हैं अपन seed को। देखिएगा सबसे पहले यदि मैं बात करूं यहां पर seed की, बीज की यदि मैं बात करूं तो बीज के दोस्तों अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग परिभाषा बताई है। अलग-अलग वैज्ञानिकों ने क्या बताई है, अलग-अलग परिभाषा। किसी ने कहा कि भाई परिपक्व बीजाणु को हम बीज कहते हैं। किसी ने कहा कि यदि आप पौधे का कोई सा भी भाग ले लीजिएगा, पौधे का कोई सा भी भाग लो और यदि उस भाग को यदि भूमि में लगाते हैं तो उस भाग से उसी पौधे के समान एक नया पौधा तैयार होता है। जैसे पैतृक पौधे में जो लक्षण थे वो के वो इसी में आ रहे, तो उससे एक नया पौधा तैयार होता है, तो वो भी क्या कहलाता है, बीज। वनस्पति वैज्ञानिकों ने अलग कहा, सस्य वैज्ञानिकों ने अलग कहा, तो अलग-अलग वैज्ञानिकों ने इसकी जो डेफिनेशन है वो अलग-अलग प्रकार से दी है, तो उसको भी अपन देखेंगे। लेकिन उससे पहले अपन ये देखेंगे कि बीज क्या है, बीज का अंकुरण कैसे होता है, बीज के अंकुरण की प्रोसेस क्या है, बीज में कौन-कौन से भाग होते हैं। तो देखिएगा दोस्त, यहां पर मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले मैं यहां पर बनाता हूं एक बीज। देखिएगा ये लो, ये मैंने बना दिया, यहां पर एक seed बना दिया, राइट। अब यदि नॉर्मल यदि प्रोसेस इसमें अपन देखते हैं तो यहां पर होता है एक भ्रूण। यहां पर क्या होता है दोस्तों, एक भ्रूण होता है। तो इसको तो अपन क्या कहते हैं, भ्रूण कहते हैं, जिसको इंग्लिश में एम्ब्रियो कहते हैं, राइट। इसके अलावा इस बीज के बाहरी एक आवरण होता है, बीज के ऊपर बाहरी यहां पर क्या होता है, एक आवरण होता है, जिसको अपन क्या कहते हैं, seed coat कहते हैं। क्या कहते हैं, seed coat. हिंदी में कहें तो बीजावरण। क्या कहते हैं दोस्तों इसको, बीजावरण कहते हैं, राइट।
बीज का आवरण मतलब seed को हमने कोट पहना दिया। जैसे सर्दियों में अपन कोट पहनते हैं ताकि जो शीत ऋतु है, जो ठंड है, उससे अपन बच सकें। ऐसे ही बीज के ऊपर मतलब भ्रूण को, जो बच्चा है उसको, बच्चे को सुरक्षित रखने के लिए उसको कोट पहना दिया जाता है चारों ओर से। ये नेचुरल तरीके से, अपन ऐसा नहीं कि मार्केट से कोट खरीद कर लाएंगे बीज के लिए और भाई साहब फिर पहनाएंगे, वो वाला कोट नहीं है। तो बीज के चारों ओर यदि भ्रूण की सुरक्षा करता है तो वो करता है बीजावरण। इसके अलावा इसके बीच में होता है एंडोस्पर्म। क्या होता है इसमें? एंडोस्पर्म, जिसको क्या कहते हैं? भ्रूणपोष। क्या कहते हैं इसको? भ्रूणपोष। अब माना कि हमने बीज लगाया, बीज को हमने कहां पर लगाया? मर्दा में। अब भाई उसके साथ हमने कोई खाना पीना नहीं डाला कि भाई साहब तू नाइट्रोजन ले ले, 100 ग्राम फास्फोरस भी ले जा, 100 ग्राम पोटास भी ले जा, फिर बाद में कहेगा कि हमें खाना नहीं दिया। तो दोस्तों उसको खाना हम साथ नहीं देते, खाना पहले से ही नेचर उसको अंदर दे रखी है। भ्रूण पोष, पोष का मतलब है पोषण, मतलब उसका खाना। तो भ्रूण क्या लेता है? पोषण लेता है भ्रूण पोष से। भ्रूण की सुरक्षा कौन कर रहा है? बीजावरण। तो सुरक्षा भी कर रहा है, उसको भोजन भी दे रहा है। अब यहां पर इसमें तीन पार्ट हो गए, भ्रूण, भ्रूण पोष और बीजावरण। तो ये हमें पता लग गया और थोड़ा सा आइडिया भी हो गया दोस्तों। आइडिया क्या हुआ कि भाई बीज में तीन भाग होते हैं, एक भ्रूण होता है, एक बच्चा होता है, उस वाले भाग से अंकुरण होता है, उसकी सुरक्षा करता है बीजावरण, उसको खाना देता है भ्रूण पोष। यहां तक मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको अपन डेफिनेशन इसको देखेंगे, डायग्राम को भी अपन कॉपी करेंगे, आप टेंशन ना करें, साथ साथ में नोट्स भी इसके हम बनाते रहेंगे। जब मैं ये कहूं कि आपको लिखना है उस टाइम अपन आप भी लिखना, मैं भी लिखूंगा, बोल बोल कर लिखाएंगे, लिख लिख कर भी आपको लिखाएंगे, ठीक है ना, तो इसकी टेंशन ना लें। अब देखिएगा इसके बाद यदि अपन देखते हैं तो इसमें मोस्टली यहां पर दो भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं दोस्त यहां पर? दो भाग। कौन कौन से? कि भाई सबसे पहले इसमें निकलता है रेडिकल रूट। जब भ्रूण का अंकुरण होता है तो दोस्त यहां पर सबसे पहले भाग कौन सा निकलता है? रेडिकल रूट, जिसको कहते हैं मूलांकुर। क्या कहते हैं भाई? मूलांकुर। देखो क्वेश्चन में आंसर है, मूल का मतलब जड़, तो पौधे में पहले कौन सा भाग निकलेगा? मूलांकुर निकलेगा, मतलब पहले जड़ निकलेगी फिर उसके ऊपर तना निकलेगा। तने को निकाल दे, चलो ठीक है भाई साहब, ये निकाल दिया तने को। लो जी, ये किसको निकाल दिया हमने? तने को निकाल दिया। इसको क्या कहते हैं? Plume stem. इसको क्या कहा दोस्त? Plume stem. Hindi में कहे तो इसको, इसको मूलांकुर, इसको कहते हैं प्रांकुर।
इसको क्या कहा भाई? प्रांकुर। ये लो बिल्कुल डेफिनेशन नॉर्मल हो गई इसकी। अब यहाँ पर हमने देखा है कि भाई साहब जब भ्रूण का अंकुरण होता है तो सबसे पहले कौन सा भाग निकला? जड़ वाला भाग निकला, फिर तने वाला भाग निकला, राइट। ये छोटी सी हमने इसकी प्रोसेस देखी है बीज की। आप चाहो तो इस डायग्राम को कॉपी भी कर सकते हैं आराम से, डायग्राम को बना सकते हैं, आगे इसका डायग्राम आपको मिलेगा, टेंशन ना करें, ठीक है। तो इसका आप आराम से वीडियो को पॉज करके डायग्राम को बना सकते हैं, इसके भाग भी लिख सकते हैं, कौन-कौन से भाग देखिएगा यहाँ पर कि, कि भाई भ्रूणपोष तो क्या होता है, भ्रूणपोष होता है थ्री एन, भ्रूण क्या होता है टू एन, और इसके अलावा बीजावरण भी क्या होता है यहाँ पर टू एन। तो भ्रूणपोष क्या है थ्री एन, और इसके अलावा भ्रूण क्या है टू एन, और बीजावरण क्या है टू एन, ठीक है ना। तो ये वाली प्रोसेस मुझे उम्मीद है आपके आराम से बैठ गई होगी, कोई टेंशन नहीं है ना। आगे चलें, ठीक है। देखो अब यहां पर देख लीजिएगा, अभी यहां पर आप देख सकते हैं अभी जो हमने लास्ट टाइम देखा है उसकी प्रोसेस यहां पर देख लीजिएगा। यहां पर देखो कि जो ये वाला भाग है इसको हमने क्या कहा था, भ्रूण कहा था। जो बाहरी भाग है इसको क्या कहा, इसको भ्रूणपोष कहा है हमने, राइट। इसके अलावा ये क्या कहा, ये है भाई, सॉरी वन सेकेंड, ये भ्रूणपोष नहीं है, ये तो क्या है, बीजावरण है। देखो जी इसको दोबारा राइट करते हैं, हाँ ये तो क्या है, भ्रूणपोष, मतलब भ्रूण को जो खाना देगा वो क्या है, और ये है जो बीज की सुरक्षा कर रहा है जिसको अपन क्या कहते हैं, बीजावरण कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्त, बीजावरण। तो seed coat बीजावरण कह दिया। फूड स्टोर, फूड स्टोर यहां पर होता है, मतलब फूड मतलब खाना, खाने का स्टोरेज यहां पर रहता है। जैसे कि आप खाना बनाते हैं, खाने को रख देते हैं, भाई सुबह खाओ चाहे शाम को खाओ चाहे दोपहर को खाओ, तो भ्रूण अपना पोषण यहाँ पर रखता है, और एम्ब्रियो जो कि भ्रूण है, राइट। मुझे उम्मीद है यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं होगी। अब यहाँ पर ये छोटी सी प्रोसेस हमने देखी है, अब आगे की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखिएगा कि बीज के कौन-कौन से पार्ट होते हैं। बीज के यदि अपन पार्ट की बात करें कि भाई बीज अंदर और बाहर दो भाग होते हैं, बाहरी भाग को क्या कहते हैं और आंतरिक भाग को अपन क्या कहते हैं। तो यहां पर देखिएगा आराम से कि जो बाहरी भाग होता है उसको अपन टेस्टा कहते हैं। ये कौन सा भाग है दोस्तों यहां पर, बाहरी भाग, राइट, जिसको अपन क्या कहते हैं, टेस्टा। जो आंतरिक भाग होता है, आंतरिक भाग होता है ना, आंतरिक भाग, उसको हमने क्या कहा यहां पर, कोटिलेडोन कहा। क्या कहा भाई दोस्त, कोटिलेडोन। अब इसको ध्यान से सुनना, जो कोटिलेडोन वर्ड है ये आगे बहुत ज्यादा काम आने वाला है। तो जहां पर फूड का स्टोरेज हो रहा है, आप यहां पर डायग्राम में देख सकते हैं कि फूड का जहां पर स्टोरेज, स्टोरेज हो रहा है ना भ्रूण के अंदर, ये वाला पार्ट क्या कहलाता है, एंडोस्पर्म। ये वाला पार्ट क्या कहलाता है, एंडोस्पर्म कहलाता है, राइट।
यहीं पे भ्रूण का पोषण होता है, यहीं से भ्रूण बाहर निकलेगा कि भाई कौन सा भाग बाहर निकलता है, कौन सा भाग अंदर रहता है, ये अपन आगे देखने वाले हैं। इसके अलावा एपिकोटाइल और रेडिकल इसको मैंने बता दिया है। इसके अलावा यहां पर देखिएगा कि क्या लिखा हुआ है, माइक्रोपाइल। ये क्या लिखा हुआ है, माइक्रोपाइल लिखा हुआ है। ये होता क्या है भाई, यहां पर देखो एक छोटा सा पोर है, देखिएगा ये होता क्या, आप प्रैक्टिकली इसको देख सकते हैं। आप चना लेना, घर पे चना तो होगा, रबी सीजन अभी चल रहा है, ठीक है, तो रबी सीजन में चने को तो बुआई करेंगे भाई, तो चने को लेना और चने को लेने के बाद आप वहां पर एक चीज नोटिस करना, कौन सी, कि चने की जो चोंच होती है ना, चोंच के जस्ट नीचे वाले भाग में आपको यहाँ पर एक छोटा सा पोर मिलेगा। आप कहोगे सर उससे होता क्या है, हम देख तो लेंगे, उसका कारण क्या है, उसका काम क्या है कि आप, क्या आप चना भिगोकर खाते हैं? बोलोगे सर बिल्कुल खाते हैं। बोले क्या करते हैं भाई? बोले सर प्याली लेते हैं और उसमें शाम को भिगोते हैं, थोड़ा बहुत चना डालते हैं और पानी भी डाल देते हैं, सुबह देखते हैं तो सब चना फूल जाता है। लेकिन सर हमें आज तक पता नहीं चला कि वो चना फूलता कैसे है। फूलने का कारण आज आपको पता लगेगा दोस्त। जो माइक्रोपाइल होता है, चोंच के नीचे छोटा सा जो पोर होता है, छेद होता है, उस वाले छेद से पानी अंदर जाता है। कहां जाता है? अंदर। अंदर जाने के बाद चना फूल जाता है। हम चौड़े बाजार सकड़े। बोले साहब अब तो पानी मिल गया, अब तो हम फूलेंगे, अब किसी के बाप से नहीं रुकेंगे, अब तो फूल कर ही रहेंगे। तो पूरी रात चना पड़ा पड़ा उस पानी को पी जाता है, जब सुबह देखते हैं तो फूल जाता है। तो फूलने का काम कौन करता है? माइक्रोपाइल। माइक्रोपाइल काम क्या कर रहा है? वाटर को एंट्री दे रहा है चने के अंदर, जो कि दलहनी फसलों का राजा है। राजा है तो भाई फूलेगा, सीधी सी बात है, क्योंकि जितना पानी चाहिए उतना पिएगा, राइट। अब देखो जी, <clears throat> यहां पर अपन छोटी सी बात करें कि बीज का जो अंकुरण हुआ है उनमें कौन-कौन से कारक मिलते हैं, कि भाई वह कौन-कौन से कारक है यदि बीज को मिलते हैं तभी बीज का अंकुरण होगा, यदि वो नहीं मिले तो बीज का अंकुरण नहीं होता है, प्रोसेस रुक जाती है। तो तीन कारक आते हैं मोस्टली, साथ साथ में नोट करते रहेगा, मैं भी नोट कर रहा हूं। पहला है नमी, सेकंड है यहां पर ताप, और थर्ड है वायु। नोट कर लीजिएगा इसको कि अंकुरण के लिए आवश्यक कारक कौन कौन से, यहां पर नमी हो गई, ताप हो गया और वायु। देखो यदि नमी की बात करते हैं तो 40 से लेकर 60 प्रतिशत बीज को क्या चाहिए? नमी चाहिए। तापमान सूर्य से मिलेगा, वायु से ऑक्सीजन मिलेगी, यहां पर ऑक्सीजन मिलेगी और ये कौन देगा भाई? ये देगा सूर्य भगवान। अब इसको नोट कर लीजिएगा, आई थिंक आपने नोट कर लिया होगा, थोड़ा सा समझो कि बीज को अंकुरित होने के लिए तीन अनुकूल परिस्थितियां चाहिए, नमी, ताप, वायु। यदि तीनों में से एक भी नहीं मिलती तो बीज का अंकुरण नहीं होता, रुक जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि यदि तीनों अनुकूल परिस्थितियां मिलती है उसके बाद भी, ये तीनों अनुकूल परिस्थितियां मिल गई उसके बाद भी बीज का अंकुरण नहीं होता, उसको अपन कहते हैं सुषुप्त अवस्था।
समझ गए? जो आगे वाले, आगे आने वाला जो टॉपिक है, स्टार्टिंग में मैंने आपको समझाया था ना कि सुसुप्तावस्था क्या होती है। यदि बीज को तीनों अनुकूल परिस्थितियां मिल जाती है दोस्तों, अंकुरण रुक जाता है, कुछ समय के लिए नहीं होता, उसी को अपन क्या कहते हैं? सुसुप्तावस्था कहते हैं। अब एक चीज यहां पर नोट कीजिएगा कि नमी, नमी एक उर्दू शब्द है और आर्द्रता एक हिंदी का शुद्ध शब्द है, राइट। लेकिन यदि यहां पर अपन मान लीजिएगा कि बीज है, तो भाई नमी का मतलब तो ये हुआ कि बीज के ऊपर हमने पानी छिड़क दिया तो भी तो आर्द्रता मतलब नमी फैल गई। इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो जितना उसको पानी चाहिए उतना पी लिया, मतलब नमी आर्द्रता का ये हुआ कि उसके ऊपर पानी छिड़क दिया, ऐसा थोड़ी है। तो फिर भाई आपने ट्वेल्थ एनसीईआरटी में पढ़ा होगा कि बारह बीज को बुआई करने से पहले 12 से 24 घंटे तक उसको पानी में डालते हैं, पानी में डालने के बाद उसकी बुआई करते हैं। तो हमने यहाँ पर तीन अनुकूल परिस्थितियां देखी, उसमें एक अनुकूल परिस्थिति उसको 12 घंटे हमने पहले ही दे दी। तो अब क्या चाहिए? ताप और वायु। ताप से खाना बनाएगा और वायु से ऑक्सीजन लेगा, रेस्पिरेशन की क्रिया होगी। तो एक काम हमने पहले उसका कर दिया, अब दो बाकी कार्य वो ऑटोमेटिक कर लेगा। तो इससे क्या होगा कि बीज का अंकुरण बहुत जल्दी होता है। जो अंकुरण बहुत धीरे होने वाला था अब वो अंकुरण जल्दी होगा, because उसको हमने एक अनुकूल परिस्थिति पहले ही दे दी, पानी पहले ही पिला दिया, उसको प्यास अब नहीं लगेगी, अब वो खाना बनाएगा और श्वसन की क्रिया करेगा, राइट। नमी कितनी चाहिए भाई? 40 टू 60 परसेंट, 40 से 60 प्रतिशत तक उसको नमी चाहिए, तभी बीज का अंकुरण होता है। लेकिन दोस्तों एक बात बताइए मुझे कि भाई बीज का अंकुरण होता है तो क्या उसको मिट्टी चाहिए? एक बार सोचिएगा कि यदि हम बीज को बुआई करना चाहते हैं तो क्या बीज को मिट्टी की आवश्यकता होती है क्या? यदि मिट्टी ना हो तो क्या बीज का अंकुरण नहीं होगा? आप सोचोगे सर बात तो ठीक है, लेकिन हम बचपन से तो ये देखते आ रहे हैं कि साहब जब उसको हम मिट्टी में डालते हैं तभी उसका अंकुरण होता है। बिल्कुल सही बात है, लेकिन जो मैं बात बताने वाला हूं उसको गौर से सुनिएगा और फिर आप भी कहोगे कि हाँ यार बात तो सही है कि भाई बीज को अंकुरित होने के लिए मिट्टी की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। उसको आप थोड़ा बहुत उसके ऊपर पानी छिड़क के एक गीले कपड़े में बांध दो। अब कुछ याद आ रहा है? जब गीले कपड़ों में उसको बांधोगे ना तो उसको वहां पर थोड़ा सा तापमान मिलेगा, वायु भी मिलेगी, नमी तो मिल ही रही है, तो वहां पर भी इसका अंकुरण होता है कि नहीं होता? जैसे मान लीजिएगा कि आपने कभी शाम को या रात को चने भिगोए और आप भूल गए, उसके खाए नहीं, तो एक दो दिन के बाद आप देखेंगे, देखोगे ना तो वो वाला बीज अंकुरित हो जाएगा। सही बात है कि नहीं है? बीज का क्या हो जाता है? अंकुरण। अब आपने उसको मिट्टी में थोड़ी डाला था, मिट्टी में नहीं डाला तो भी बीज का क्या हो गया, वहां पर अंकुरण हो गया। तो कोई जरूरी नहीं है कि भाई साहब बीज को अंकुरित होने के लिए मिट्टी चाहिए, कोई जरूरी नहीं है। बस तीन अनुकूल परिस्थितियां दे दो, नमी, ताप, वायु मिल गई, अंकुरण हो जाएगा। लेकिन तीनों मिल गई तो भी अंकुरण नहीं होता, तो वो क्या होती है? सुसुप्त अवस्था। मुझे उम्मीद है कि यहां पर आपको समझ में आ गया। चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं।
अब यहाँ पर देखो प्रकाश मिलता है तो ये किस प्रकार से इसकी पत्तियाँ निकलती है, गौर से देखिएगा दोस्त यहाँ पर। तब तक मैं पानी पी लेता हूँ, थोड़ा सा गले में समस्या हो रही है। देखो जी पत्तियाँ कैसे निकल रही है। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस भी आपने देखा होगा कि सूर्य के प्रकाश में ही होती है, तो प्रकाश मिलता है, राइट। उम्मीद है देख लिया होगा। चलेगा नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर देखिएगा कि बीज का अंकुरण, या हम बीज को लगाते हैं स्टार्टिंग में, यहाँ पर देखो बीज को लगाया ये, लेकिन ये बीज कैसा है, अंकुरित बीज है। अंकुरित बीज को यदि लगाते हैं तो भाई साहब उसमें आपने देखा होगा कि मूलांकुर तो पहले निकला हुआ है, ये क्या है, रूट। रूट निकल गई तो कुछ समय के पश्चात इसमें क्या निकल जाएगा, स्टेम। कुछ आगे वाली प्रोसेस को देखते हैं तो भाई साहब यहाँ पर देखिएगा कि ये जो प्लूम स्टेम है इसकी लेंथ काफी अच्छी होती है, थोड़ा और समय देते हैं तो कुछ समय के पश्चात देखिएगा पूरा एक तना निर्मित हो जाता है। चलेगा, अब देखते हैं डेफिनेशन। आपने अलग-अलग प्रकार की डेफिनेशन सुनी है, ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा, इलेवेंथ में भी स्टडी की होगी, लेकिन आज अपन देखने वाले हैं कि दो प्रकार से परिभाषा। भाई सस्य विज्ञान वालों ने क्या कहा, एग्रोनॉमी वालों ने कहा कि सब हम अलग डेफिनेशन देंगे, लेकिन वनस्पति विज्ञान वालों ने, बॉटनिकल साइंटिस्टों ने कहा कि हम तो कुछ और ही देंगे। तो अपन दोनों ही डेफिनेशन को देखने वाले हैं यहाँ पर। तो मैं लिख रहा हूं, आप भी इसको साथ-साथ लिखें। देखो जी, सस्य विज्ञान वालों ने क्या कहा कि भाई बीज एक निषेचित अंडा है, या मैं सीधे तौर पर कह सकता हूं कि बीज एक परिपक्व बीजांड है। सॉरी, ये तो किसने कहा था, ये तो सस्य वनस्पति विज्ञान वालों ने कहा था भाई। चलो डेफिनेशन लिखिएगा, मैं साथ साथ में लिखता हूं यहां पर। तो यहां पर क्या कहा कि भाई पौधे का कोई सा भी भाग, पौधे का कोई भी भाग, जैसे अब जैसे मैं देख सकते हैं कौन कौन से भाग आते हैं, जड़ तना पत्ती। देखिएगा दोस्त कौन कौन से भाग आते हैं, जड़ तना और पत्ती, जड़ तना पत्ती आदि को, आदि को अपने पैतृक पौधे मतलब माता और पिता, पैतृक पौधे के समान, पैतृक पौधे के समान नए पौधे उत्पन्न करते हैं, नए पौधे उत्पन्न करते हैं।
ठीक है, तो वही चीज क्या हो गई, वही चीज भाई बीज हो गई। उम्मीद है आप लोगों ने लिख लिया होगा, यदि नहीं लिखा है तो वीडियो को पॉज करके जरूर लिख लीजिएगा। एक बार मैं इसको थोड़ा सा समझा देता हूं। माना कि एक पौधा है, पौधे के मोस्टली अपन तीन भाग लेते हैं, जड़, तना और पत्ती। जड़, तना और पत्ती तीनों में से यदि किसी भी भाग को अपन लगाते हैं तो मान लीजिएगा कि ये पौधा है, इसका मैंने लिया यहां पर जड़ वाला भाग लिया, जड़ वाला भाग लिया, जड़ लिया और यहां पर लगा दिया और एक नया पौधा बन गया। अब ये जो पौधा है ना, ये किसके समान है, इसके समान है, मतलब जो इसमें करेक्टर है वो के वही करेक्टर किसमें, सेम एज इट इज इसमें। तो इसके समान ये दूसरा नया पौधा बना है, वही चीज क्या कहलाती है, बीज कहलाती है। मतलब बीज में वो कैपेसिटी होती है जो एक विशाल काय वृक्ष का निर्माण करता है। आपने एक चीज नोटिस किया दोस्तों कि एक छोटा सा बीज होता है, एक छोटा से छोटे से बीज से एक विशाल काय वृक्ष का निर्माण होता है। तो सोच लीजिएगा कि उस बीज में कितनी ताकत होती है, बीज के अंदर जो भ्रूण है उसमें कितनी पावर होती है, राइट। अब वनस्पति विज्ञान वाला क्या कहता है कि साहब हम तो सीधी सी बात साइंस वाली बात करते हैं कि भाई परिपक्व बीजांड, ओवरी मतलब अंडाशय, वहां पर एक भ्रूण का निर्माण होता है, उसी से किसका फॉर्मेशन होता है, seed का फॉर्मेशन होता है। तो परिपक्व बीजांड से ही बीज का निर्माण होता है। ये कौन कहता है, वनस्पति विज्ञान वाले कहते हैं। तो चलेगा, मैं नोट करता हूं, आप भी साथ में नोट कीजिएगा इसको कि भाई बीज एक परिपक्व बीजांड है, बीज एक परिपक्व बीजांड है जो अभी स्टार्टिंग में पढ़ा, जो भ्रूणपोष जो खाना देता है किसको, भ्रूण को, भ्रूणपोष भ्रूण व बीजावरण, बीजावरण से मिलकर बना होता है, मिलकर बना होता है, राइट। वही क्या कहलाता है मेरे दोस्त, बीज कहलाता है। तो अभी हमने स्टार्टिंग में देखा है, उम्मीद है आपने लिख लिया होगा, नहीं लिखा है तो वीडियो को पॉज करके लिख लिया करो आप, ठीक है ना। तो समझना ज्यादा है, लिखना भी है लेकिन लिखने से ज्यादा इसको समझना है। यदि समझ में आ गया ना तो फिर लिख तो आप ही लोगे, कोई टेंशन नहीं है। मेरे हिसाब से समझ में तो आ रहा होगा आपके। दोबारा देखो, भ्रूणपोष, भ्रूण और बीजावरण तीनों मिलकर बीज का निर्माण करते हैं, सुरक्षा भी करते हैं, खाना भी देते हैं, वही क्या है, बीज है। अब नेक्स्ट एक छोटा सा पॉइंट आ रहा है यहाँ पर, टोटियोपोटेंसी, जिसको अपन क्या कहते हैं हिंदी में, पूर्ण शक्तता। मैं एक बार हिंदी में लिखता हूं इसको, पूर्ण शक्तता।
हिंदी में क्या कहा इसको? पूर्ण शक्तता, और इंग्लिश में क्या कहते हैं? टोटियोपोटेंसी। मतलब क्या हुआ? पूर्ण शक्ता मतलब पूरी शक्ति, मतलब बीज में वो पावर है, बीज में वो कैपेसिटी है, बीज में वो शक्ति है जो एक नए पौधे का निर्माण करता है। और एक ही बीज से बहुत सारे क्या बनते हैं? तने बनते हैं, बहुत सारे पौधों का निर्माण होता है। बिल्कुल नॉर्मल परिभाषा देखो, मतलब बीज में वो पावर होता है जो अपने समान एक नए पौधे का निर्माण करता है। भाई बीज को लगाया और बीज से एक नया पौधा बना, जो नया पौधा बना है वो किसके समान था? जो पहले वाला पौधा था। तो बीज में वो पावर होती है जो अपने समान एक नए पौधे को जन्म देता है, पैदा करता है, वही क्या कहलाता है? टोटियोपोटेंसी। नोट कीजिएगा मेरे साथ साथ में, बीज में नोट करिए भाई, यहाँ पर बीज में पूर्ण शक्तता पाई जाती है। बीज में पूर्ण शक्तता मतलब पूरी शक्ति पाई जाती है जो अपने समान, जो अपने समान स्वस्थ, स्वस्थ पौधे को, मतलब पौधा स्वस्थ होना चाहिए, उससे थोड़ी कि बीमार पौधा होगा, स्वस्थ पौधे को जन्म देते हैं, पैदा करते हैं, स्वस्थ पौधे को जन्म देते हैं। ठीक है भाई, उसी को अपन क्या कहते हैं? उसी को अपन पूर्ण शक्तता या फिर पूरी शक्ति कहते हैं, राइट। चलेगा, नेक्स्ट देखते हैं। अब देखो, अब अपन देखेंगे यहाँ पर टाइप्स ऑफ seed, मतलब बीजों के क्या-क्या प्रकार है, बीज कितने प्रकार के होते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। इसका मैंने वैसे यूट्यूब पे भी वीडियो डाला था, यदि आपने देखा है तो कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा है तो अब देख लीजिएगा। देखो जी, यहां से आपके क्वेश्चंस पुटअप होते हैं। अब हमने देखा बेसिक कि भाई बीज क्या कहलाता है, बीज की परिभाषा क्या होती है, बीज में कौन-कौन से भाग होते हैं। लेकिन अब अपन देखने वाले हैं कि टाइप्स ऑफ जर्मिनेशन, मतलब बीज अंकुरण के प्रकार। यहां पर दोस्त बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है। क्वेश्चन कहां से पुटअप होता है? क्वेश्चन यहीं से पुटअप होता है। जो बीज के अंकुरण के प्रकार है ना, यहां से क्वेश्चन पुटअप करता है और एग्जाम्पल में कंफ्यूजन रहता है। तो आप लोग तैयार है कंफ्यूजन को दूर करने के लिए? देखो भाई, मैं तो तैयार हूं, मैं पूर्ण रूप से तैयार हूं आपके कंफ्यूजन को दूर करने के लिए। लेकिन क्या आप भी तैयार हैं? बोलोगे सर हम तो तैयार हैं, पहले से बैठे हैं सब। चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख लीजिएगा, दो प्रकार का होता है। यहाँ पर इसको हिंदी में लिख देता हूं मैं। आप कहोगे सर देखो ना, आप हिंदी का बैच है और इंग्लिश में आप टाइप कर रखे हो, तो लिख देते हैं बीज अंकुरण के प्रकार।
बीज अंकुरण के प्रकार, ठीक है जी। एपीजेल को अपन क्या कहते हैं? एपीजेल को अपन कहते हैं ऊपरी भूमिक। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? ऊपरी भूमिक, ठीक है ना जी। और हाइपोजियल को कहते हैं दोस्त यहां पर अधोभूमिक। क्या कहा? अधोभूमिक। बिल्कुल नॉर्मल तरीके से देखना है, बिल्कुल नॉर्मल और शानदार तरीके से देखना है। क्वेश्चन में आंसर छुपा हुआ है। ऊपरी भूमिक, देखना क्वेश्चन में आंसर कैसे ढूंढते हैं। ऊपरी भूमिक मतलब ऊपरी भूमि वाली, मतलब ऊपर वाली जो लेयर होती है उसमें होता है एपीजियल। अधो मतलब नीचे, जो नीचे वाली लेयर होती है उसमें क्या होता है? हाइपोजियल। तो भूमि के अंदर अंकुरण हो अधो, जो बाहर हो वो क्या है? ऊपरी, मतलब एपीजियल और हाइपोजियल। लेकिन आपको एक बात बता दो अंदर की, बोले क्या, आप इंग्लिश में यदि याद रखोगे तो आपको ज्यादा आसानी रहेगी, क्योंकि हिंदी में कंफ्यूजन ज्यादा रहता है, क्योंकि आपके जो टेस्ट में जो क्वेश्चंस पेपर आने वाले हैं वो बहुत मीडियम रहेगा, आपके इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। आप कहोगे सर हिंदी में भी क्या प्रॉब्लम है, ऊपरी भूमि मतलब ऊपर, अधो भूमि मतलब नीचे, बात तो सही है। चलो दोनों में ही लैंग्वेज में याद कर लेते हैं, टेंशन क्यों लेना। तो देखिएगा कि एपीजेल को अपन ऊपरी भूमि, हाइपोजेल को अपन कहते हैं अधोभूमि। बिल्कुल नॉर्मल और देसी तरीका बता रहा हूं आपको। क्या कि माना कि हमने लगाया बीज, येलो जी यहां पर भी लगा दिया और यहां पर भी लगा दिया, बिल्कुल आराम से। रबी सीजन में गेहूं लगाते हैं, खरीफ सीजन में अपन बाजरा, मूंग, मोठ, उड़द, चंवला, अरहर सब लगाते हैं। रबी सीजन में चना, सरसों, मटर ये सभी लगाते हैं। अब उन्हीं बीजों के अंकुरण को देख रहे हैं, जैसे कि आप नॉर्मली बात करें कि साहब आप खेत में गए हुए हो और वहां पर बीज का अंकुरण हो रहा है, लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये जो बीज का अंकुरण हो रहा है इसमें एपीजेल है या फिर हाइपोजेल है। तो अपन उसको भी प्रैक्टिकली यहां पर देखने वाले हैं, डायग्राम से भी देखेंगे और वो भूमि से अंकुरणों के बाहर किस प्रकार से निकलता है उसको भी अपन देखने वाले हैं। लेकिन जनरल या बेसिक यदि अपन तरीका देखें तो देखो कि भाई भूमि में हमने लगा दिया बीज, अब बीज का अंकुरण हुआ और अंकुरण के बाद यदि seed coat निकलता है, आप कहोगे सर seed coat क्या होता है? बीजावरण। देखो जी यहां पर ये क्या है, ये seed coat है, हिंदी में कहा बीजावरण। अब तो समझ में आ गया ना, हिंदी और इंग्लिश बहुत मीडियम में अपन चलेंगे, आप टेंशन ना ले। बीजावरण, यदि बीजावरण पहले निकलता है तो अंकुरण कौन सा होता है? एपीजियल। लेकिन यहां पर देखिएगा अंकुरण हुआ और अंकुरण के बाद यदि पत्तियां निकलती है, क्या निकलती है दोस्त यहां पर? पत्तियां। क्या निकलती है भाई? यदि पत्तियां निकलती है ना दोस्त, तो वहां पर अंकुरण कौन सा होता है? हाइपोजियल होता है। अब तो मेरे हिसाब से कोई टेंशन नहीं है। पत्ती और बीज पत्र में तो अंतर जानते हैं ना, तो पत्ती तो भाई बड़ी होती है, बीज पत्र छोटा सा होता है। कैसा होता है डायग्राम में देखेंगे। तो यदि बीज का अंकुरण होने के बाद seed coat निकलता है तो अंकुरण एपीजियल, और यदि भाई साहब यहां पर देखें कि यदि पत्तियां निकलती है तो अंकुरण कौन सा होता है, हाइपोजियल होता है। मेरे हिसाब से अब कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी, अब आप आराम से देख भी सकते हैं, पहचान भी सकते हैं। आओ डायग्राम को देखते हैं। देखो यहां पर डायग्राम को गौर से देखना दोस्त, यहां पर देखिएगा मेरे दोस्त कि बीज की प्रोसेस देखते हैं कि बीज को लगाया, जब बीज को लगाया तो यहां पर देखो कि यहां पर क्या निकला है, मूलांकुर निकला है। पहले भाग कौन सा निकला, मूलांकुर। ये क्या है यहां पर, मूलांकुर। मूलांकुर निकला, लेकिन बेसिकली मूलांकुर को निकलने के बाद यहां पर देखो कि यहां पर हाइपोटाइल या इसको अपन कहें कोटिलेडोन। देखो इसमें सबसे बड़ा डिफरेंस है, उसको गौर से सुनना। एपीजेल में कोटिलेडोन भूमि के बाहर है, लेकिन यहां पर देखो हाइपोजेल में कोटिलेडोन भूमि के अंदर है। मेरे हिसाब से अब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। कोटिलेडोन यदि भूमि के अंदर होता है तो हाइपोजेल होता है, कोटिलेडोन यदि भूमि के बाहर होता है तो इसमें एपीजेल होता है। अब ये बाहर क्यों आया, ये भाई साहब अंदर क्यों रहा, इसका भी अपन रीजन देखेंगे। लेकिन पहले ये भी देख लें कि एपीजेल का अर्थ क्या होता है। तो देखो यहां पर एपी का अर्थ होता है दोस्त यहां पर अबाउट, क्या हुआ, अबाउट, और जीएल का मतलब अर्थ, मतलब जो अर्थ से बाहर आए वो एपीजेल। हाइपो का मतलब क्या हुआ यहां पर, बिलो, मतलब भूमि के अंदर। क्वेश्चन में आंसर छिपा हुआ है यार, रटने की आवश्यकता है ही नहीं मेरे हिसाब से। अरे भाई आवश्यकता है क्या रटने की, बिल्कुल भी नहीं मेरे हिसाब से। क्वेश्चन में आंसर छिपा हुआ है। मैं आपको हर एक बेहतरीन तरीका बताऊंगा। एग्रीकल्चर को ये मान के चलना दोस्तों कि एक इंटरेस्टिंग, अपन इंटरेस्ट ले लेके पढ़ेंगे, मजे ले लेके, गाना गा गा के, मतलब एग्रीकल्चर को गानों ही गानों में याद कर लेंगे। ट्रिकों के माध्यम से अपन देखेंगे दोस्तों, रटेंगे नहीं, रटेंगे तो भूल जाएंगे भाई, रटेंगे तो अंकुरण कैसे याद रहे। आप खेत में खड़े हो और आपने रट्टाबाजी की है कि भाई ये पीजेल हाइपोजेल इसमें पहले ऊपर बाहर निकलता है, पता चला खेत में गए तो भाई बाहर क्या निकल रहा था, अंदर कुछ था या बाहर कुछ था, भूल गए ना फिर, तो रटेंगे नहीं, समझेंगे। देखो तो सारा खेल किसका है, कोटिलेडोन का है सारा का सारा खेल यहाँ पर, ठीक है ना दोस्त। यहाँ पर किसका खेल है सारा का सारा खेल, कोटिलेडोन का है। अब देखो यहाँ पर इसमें कोटिलेडोन अंदर क्यों है, इसमें बाहर क्यों है। यहां पर देखिएगा, पहले अपन इसमें देखते हैं। इसमें देखिएगा कि बीज पत्र भूमि के अंदर होते हैं, बीज पत्र कहां पर, भूमि के अंदर है। ये कोटिलेडोन क्या है, बीज पत्र, और ये क्या है, बाहर। तो ये भूमि के अंदर है। इसमें बीज चोल की भित्ति, ये जो बीज चोल है ना, इसकी भित्ति में पानी भर जाता है। पानी भर गया तो भाई बीज चोल क्या होगा, फटेगा। जब फटेगा तो उस वाले भाग से क्या निकल जाती, पत्तियां। लेकिन इस वाले भाग में बीज चोल में पानी नहीं भरता, पानी नहीं भरता तो भाई बीज चोल फटेगा नहीं और ये पत्तियां यहां से निकलेगी नहीं। उम्मीद है बैठ गया होगा। तो भाई सारा खेल किसका है, कोटिलेडोन का है।
अब कैसे बीज निकलता है, डायग्राम को देख लो, देखो आराम से। ये हाइपोजियल का प्रकार है दोस्त, गौर से देखिएगा कि बीज के ऊपर देखो कैसे प्रेशर लग रहा है। कोटिलेडोन इसके भूमि के अंदर रह गया कि नहीं? अरे भाई कोटिलेडोन देखो व्हाइट व्हाइट कलर का है ना, अंदर रह गया। बीज पत्र उसमें पानी भर गया, पानी के प्रेशर के कारण देखो ये पत्तियां निकल गई, राइट। लेकिन तो व्हाइट व्हाइट जो कलर है ना, इसको कोटिलेडोन कहते हैं, जो भूमि के अंदर रह गया। अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, अब तो आप आराम से पहचान सकते हैं इसको। कोटिलेडोन इसमें भूमि के अंदर रहता है और भाई साहब इसमें कहाँ रहता है, बाहर रहता है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं। अब ये हमने देखा है, अब एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। एग्जाम्पल मैं नोट कर रहा हूं यहाँ पर, आप साथ साथ में इसमें नोट करें आप लोग भी। दो प्रकार का होता है, एपीजेल और हाइपोजेल। चलो नोट करो, कलर चेंज कर ले, फिर आप कहोगे सर दिखता नहीं है। कलर वाला कहाँ गया भाई, वन सेकेंड, हाँ जी चलो एपीजेल के एग्जाम्पल लिखते हैं यहाँ पर। वन सेकेंड, हाँ जी डायग्राम देख ही लिया हमने। एपीजेल का मतलब होता है ऊपरी भूमिक और हाइपोजेल का मतलब क्या होता है, हाइपोजेल का मतलब है यहाँ पर अधोभूमिक, ठीक है ना दोस्त। ओके, एपीजेल और हाइपोजेल को अपन आज के क्लास को यहीं फिनिश करते हैं। एपीजेल और हाइपोजेल को अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब क्लास को नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे, थोड़ा सा पीछे चलकर वापस हम उसको रिवाइज करके नेक्स्ट लेक्चर में इस वाले टॉपिक को देखते हैं। Thank you.